नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं afenak-sp tablets के बारे में। जैसे कि दोस्तों इसके उपयोग दर्द, बुखार और सूजन इन दोनों को ही ठीक करने के लिए यूज किए जाते हैं। आइए अधिक विस्तार से जानते हैं कौन-कौन सा कंडीशनों में आप इस afenak-sp tablets को उपयोग कर पाएंगे, कौन इसे मैन्युफैक्चरिंग करता है, कौन सा इंग्रेडिएंट्स इस afenak-sp tablets के अंदर उपयोग किए गए हैं, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको देने वाले हैं। और दोस्तों वीडियो के एंड में जानेंगे यदि आप इस afenak-sp tablets को लेते हैं क्या-क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आइए जानते हैं इस afenak-sp tablets के अंदर आपको कौन-कौन सा इंग्रेडिएंट्स देखने को मिलते हैं। एसिक्लोफिनेक 100 एम जी, पैरासीटामोल 325 एम जी एंड सेरेटियोपेप्टिडेस 10 एम जी उपयोग किए गए हैं। दोस्तों अगर इसके मार्केट प्राइस के बारे में बात करें तो रैनबैक्सी कंपनी द्वारा इस afenak-sp tablets को मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। 10 tablet की एक स्ट्रिप आती है जिसकी एमआरपी एक सौ बयालीस रुपया पचास पैसे है। अभी बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में, कौन-कौन सा कंडीशनों में आप इस afenak-sp tablets को उपयोग कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों एसिक्लोफिनेक एंड सेरेटियोपेप्टिडेस एक non steroidal anti inflammatory drug है, वही पैरासीटामोल बुखार को कम करने के लिए उपयोग किए जाते हैं। अगर इसके यूजेस के बारे में बात करें तो joint pain, muscle pain, headache, tooth pain, fever, rheumatic arthritis, osteoarthritis में इस afenak-sp tablets को उपयोग किए जाते हैं। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करें दोस्तों, मरीजों के वजन और एज के ऊपर इसके डोसेज निर्धारित करते हैं। फिर भी एक एडल्ट व्यक्ति दिन में 2 बार, सुबह एक टाइम शाम एक टाइम ले पाएंगे। अभी बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आप इस afenak-sp tablets को लेते हैं क्या क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों इसके तो ज़्यादातर साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन किसी किसी व्यक्ति को साइड इफेक्ट देखने को मिल जाती है, जैसे इंडाइजेशन, डायरिया, पेट दर्द। यदि इनमें से किसी भी तरीके का साइड इफेक्ट आपको इस afenak-sp tablets को लेने के बाद देखने को मिलती है, इस tablet को आप लेना तुरंत बंद कर दे और आपके नज़दीक के किसी डॉक्टर से परामर्श करें। अभी बात कर लेते हैं प्रिकॉशन के बारे में, कौन-कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इस afenak-sp tablets को लेना है। दोस्तों लेते समय इसका एक्सपायरी चेक कर ले, ओवरडोज इसे उपयोग ना करें। यदि आपको लीवर, किडनी और हार्ट से जुड़ी किसी भी समस्या है, इस afenak-sp tablets को कंज्यूम करने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार परामर्श जरूर करें। और दोस्तों प्रेगनेंसी लेडी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इस afenak-sp tablets को नहीं लेना है। यदि आप अल्कोहल लेते हैं, अल्कोहल लेने से पहले या फिर लेने का बाद में आपको इस afenak-sp tablets को कंज्यूम नहीं करना है।
उम्मीद करता हूँ आपको afenak-sp tablets के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.